22 जनवरी को हम लोग जीवित मोक्ष प्राप्त कर रहे हैं। रात में सब बड़ा रोते हैं, बिलबिलाते हैं, मिर्गी के दौरे पड़ पड़ के गिर रहे हैं, क्योंकि प्रभु राम ने उनको 30-40 साल के लिए विरोधियों को वनवास पर भेज दिया है। ये बहुत सुंदर समय है। 500 साढ़े पाँच सौ साल की लड़ाई के बाद कई लोगों की मृत्यु, कई लोगों पर गोलियाँ चली, कई लोग साधु संत चले गए, कई आरएसएस के रहे, बजरंग दल के रहे, वीएचपी के रहे, विश्व हिंदू परिषद के रहे, साधु संत रहे, आध्यात्मिक मेरे पिता इस आंदोलन में भी रहे। तो ऐसे बहुत सारे लोग जुड़े थे जो लोगों ने ये दृश्य नहीं देखा, जो 22 जनवरी को हम लोग जीवित मोक्ष प्राप्त कर रहे हैं, जीवित मोक्ष जिसको कहते हैं। तो जितने भी सनातनी, और मुझे नहीं लगता कि आज तक मेरे जीवन खंड में या काल में इससे बड़ा उत्सव पहले कभी हुआ था। पूरे विश्व का सबसे बड़ा उत्सव होने जा रहा है 22 जनवरी को पूरे विश्व का। आप देखिएगा ये 22 तारीख आएगी, वो तारीख में ऐसे लगेगा पूरी धरती ज्वलित हो गई है ऊर्जा से, वो पूरी धरती तेजमय होगी, क्योंकि प्रभु राम उस दिन अपने महल में पधारेंगे, अपने घर में आएँगे, उनको आवास मिलेगा और कई सारी आत्माओं को, जो साधु संत थे उनकी आत्माओं को मोक्ष मिलेगा उस दिन। तो उस दिन धरती का रूप स्वरूप, आकाश का, समंदर का, पेड़ पौधों का एक अलग रंग होगा। 22 जनवरी को आप देखिएगा।
रवि जी इतना भव्य महोत्सव है और कुछ लोगों को कार्ड मिलने के बाद भी वो लोग डिनाई कर रहे हैं जाने के लिए। इतना।
हम सुने, पता चला हमको उनके विरोधी पक्ष, चूंकि हमारे भी लोग वहाँ पर बड़े मित्र हैं, बोले रात में सब बड़ा रोते हैं, बिलबिलाते हैं, मिर्गी के दौरे पड़ पड़ के गिर रहे हैं, क्योंकि प्रभु राम ने उनको 30-40 साल के लिए विरोधियों को वनवास पर भेज दिया है।